असलाम लेकूम तो स्वागत है आपका जारिक जाई का किचन में और आज में बनाओं की मुंगा फली बैगना का सालन तो अब भी वीडियो के अंद तक बन नहीं रही है और शुरू करते हूं चली बिस्मिल्ला करके तो सबसे पहले डालती हूं सरसो का तेल जब तक हमारा तेल गरम होता है प्याज को कट कर लेती हूं तेल हो गया है गरम अब इसी में मैं डालूंगी पाच फोड़न पाच फोड़न को सटकने देती हूं प्यास डाल दूंगी दो प्यास है प्याज को हलका बादामी कलर करूंगी तो जब तक हमारा प्याज बादामी कलर होता है चलिए एक मसाला मिला लेती हूं तो सबसे पहले मिला लोंगी अध्रक लेशन का पेश्ट एक छोटा चमच अब इसी में मैं एक करूंगी हल्दी का पाउडर आधा चोटा चमच मिठी का पाउडर डालूंगी एक छोटा चमच अर उसके साद देट कर दूंगी धुनिया का पाउडर तालूंगी दो चोटे चमच अब नमाक एट कर दूँगी तो देखें इन सभी मसालों को निकाल ली हूँ इसमें थोड़ा से पानी एट करके इसको निक्ट कर दूँगी ताके हमें डालने में आसानी होए इस तरह से रख लूँगी अलग से तो देखें हमारा प्याज भी बादामी कलर हो रहा है तो प्याज देखें बादामी कलर हो गया है विसी में डाल दूँगी में वैगन और मुंगा फली और प्याज के साथ अची तरह से हमना फली या भी देखें बैगन को फ्राइज दलूँगी तेजा च्रीम फ्राइज दलूँगी पास से दस में फ्राइज दलूँगी तो देखें पांक से दस मिनित हो गया है और हमारा बैगन और मुंगा पली अच्छी तरह से प्राइज होगी अबिसी में मैं आट कर तूँगी लिए जो मसाले मैं मिला के रखी थी वो मैं आट कर दूँगी अब इसी में मैं डालूँगी अब इसी में डाल दूँगी मैं चार तमाटर है छोटे साइज के तमाटर अगर बड़े है तो आप तीन ही डालिए या दो डालिए अब तमाटर की साथ इन सभी जी जो को अच्छी तरह से फ्राइज कर लूँगी तो देखिए हमारी सबजी किती अच्छी तरह से भुझा गई है तेल भी सेपरेट हो गया है अब इसी में मैं पानी आट कर दूँगी अब पानी को बॉल होने के लिए दूँगी तो देखिए सबजी बॉल होने लगी है अब इसको मीडियम फ्लेम पे करके रख दूँगी लो नी करना है मीडियम में ही रखना है और धीरे धीरे हमारा बेगन भी और मुंगा फली गल जाएगा तो धीरे धीर करके आपको दिखाती हूँ मैं बेगन और मुंगा फली की सबजी किती अच्छी तरह पकरी है और लगभग गलने आ गया है यह पांच-दस मुनिट में और हमारी सबजी बनके त्यार हो जाएगी अलब्दोलिल्ला देखिए हमारी सबजी बनके रेड़ी हो चुकी है और आपको अगर मेरी बनाई है सबजी पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आए है तो लाइक करिए सर करिये कमंस करिए तो चले दोस्तों विदा लेती हूँ अलब्दों आपको दुनिया अखरत की तमाम निमतों से नमाजे मिलती हूँ नेशरा सिफी के साथ असलाम लेकूम